अब हम अगला प्रकरण लेते हैं बच्चों, द्विआधारी संक्रियाओं के नियम। पहला नियम लेते हैं हम लोग, क्रम विनिमय नियम। क्या है क्रम विनिमय नियम? यदि प्रत्येक small a comma small b belongs to समुच्चय ए के लिए A star B is equal to B star A हो, तब समुच्चय ए में संक्रिया स्टार क्रम विनिमय नियम कहलाती है। एग्जाम्पल लेकर के समझते हैं। प्राकृत संख्याओं के समुच्चय एन में A star B is equal to A into B upon four द्वारा परिभाषित संक्रिया स्टार क्रम विनिमय नियम है। कैसे? क्योंकि A star B is equal to A into B by four, जहां A comma B belongs to N है। Therefore B star A is equal to B into A by four, जहां ए और बी बिलोंग्स टू एन। अब ये स्पष्ट है यहां पर कि ए बी बाई फोर वही होता है जो बी ए बाई फोर, अतः A star B is equal to B star A. दूसरा साहचर्य नियम, इसके लिए तीन अवयव होना जरूरी है। यदि सभी A comma B comma C belongs to समुच्चय ए के लिए ब्रैकेट में A star B star C is equal to A star bracket में बी स्टार सी हो, तब समुच्चय ए में संक्रिया स्टार साहचर्य कहलाती है। इसको भी हम उदाहरण से समझते हैं। प्राकृत संख्याओं के समुच्चय एन में A star B is equal to A into B by four द्वारा परिभाषित संक्रिया स्टार साहचर्य है। देखते हैं, since A star B is equal to A B by four, अब हम A star B star C is equal to लिख सकते हैं A B by four star C.
Is equal to इसे लिखा जा सकता है A B by four into C upon four. इसको सिंप्लीफाई करने पर मिलेगा A into B into C by sixteen तथा A star B star C is equal to A star B into C by four. पहले हम बी स्टार सी में परिभाषा लगाएं तो हमें मिला A star B C by four. अब यहाँ पर संक्रिया लगाने पर मिलेगा A into B C by four whole upon four. इसको सरल करने पर मिलेगा is equal to A into B into C by sixteen. तो आप देख रहे हैं दोनों स्थितियों में मान हमें A B C upon sixteen मिलता है। अतः स्पष्ट है A star B star C is equal to A star B star C. तीसरा नियम देखते हैं, तत्समक अवयव। द्विआधारी संक्रिया में तत्समक अवयव को लेकर के हम एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। एक उदाहरण लेते हैं, five plus zero is equal to five, तो योग में शून्य को योग तत्समक कहते हैं। ठीक इसी प्रकार से five into one is equal to five, तो गुणा में एक को गुणन तत्समक कहते हैं। ध्यान रहे योग में तत्समक क्या है, गुणा में तत्समक क्या है। आप देखें शून्य योग तत्समक है, एक गुणन तत्समक है। तो ठीक इसी प्रकार से द्विआधारी में भी तत्समक होता है। इसलिए तीसरा हम समझेंगे ए स्टार क्या इज इक्वल टू ए। बच्चों इसी को समझना है, ए स्टार क्या इज इक्वल टू ए, तो क्या के जगह पे हम क्या रखें और द्विआधारी संक्रिया स्टार क्या हो। तो आइए अब हम इसकी परिभाषा रखते हैं। समुच्चय ए पर द्विआधारी संक्रिया star such that A cross A tends to A के लिए small e belongs to A एक ऐसा अवयव है कि A star small e is equal to A is equal to small e star small a, तब स्मॉल ई को द्विआधारी तत्समक कहते हैं। एक उदाहरण से हम समझते हैं। प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय n में A star B is equal to A B by four द्वारा परिभाषित संक्रिया स्टार के लिए द्विआधारी तत्समक क्या होगा? तो चूंकि A star E is equal to A, अब जिस प्रकार से संक्रिया परिभाषित हो लगाइए, A star B is equal to क्या है, ए बी बाई फोर, इसलिए ए स्टार ई बराबर क्या होगा, A E by four. Therefore A E by four is equal to A, there implies E is equal to four A by A, अर्थात E is equal to four. तो यहाँ पर द्विआधारी तत्समक चार है। अब हम द्विआधारी का प्रतिलोम अवयव अर्थात व्युत्क्रम अवयव क्या होता है ये समझने का प्रयास करते हैं। इसे भी हम उदाहरण द्वारा समझते हैं। जैसे कि हम पहला उदाहरण लेते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। Five plus minus five is equal to zero, यहाँ पर माइनस फाइव को योग प्रतिलोम कहते हैं। दूसरा उदाहरण में देखें, five into one by five is equal to one, यहाँ वन बाई फाइव को फाइव का गुणन प्रतिलोम कहते हैं। तब इसके आधार पे हम तीसरा इसमें समझने का प्रयास करेंगे, ए स्टार क्या is equal to E, A star क्या is equal to E, E क्या है, द्विआधारी तत्समक है। जैसे पहले उदाहरण में आपने क्या देखा, फाइव प्लस क्या is equal to शून्य, तो वहां पर क्या में क्या आया, माइनस फाइव, योग प्रतिलोम है। ठीक है। दूसरा उदाहरण में देखो, फाइव इंटू क्या बराबर एक, तो वन बाई फाइव रखते हैं तब एक आता है। ठीक इसी प्रकार से द्विआधारी में ए ऑपरेटेड टू क्या is equal to ई, इस क्या को हम दिए गए अवयव का द्विआधारी प्रतिलोम अवयव कहते हैं। इसे सांकेतिक रूप में A star A inverse is equal to E से दर्शाते हैं। क्या मतलब उसका प्रतिलोम, अर्थात ए का प्रतिलोम ए इनवर्स हो तो A star A inverse is equal to E. तो इस उदाहरण से हम इसको इस प्रकार परिभाषित करेंगे। बच्चों स्क्रीन पे परिभाषा देखिए। समुच्चय ए में द्विआधारी संक्रिया स्टार के लिए यदि E belongs to समुच्चय ए तत्समक अवयव है, तब एक अवयव B belongs to A अवयव A belongs to A का प्रतिलोम अवयव होगा।
यदि A star B is equal to E is equal to B star A, तब बी को संकेत ए इनवर्स से दर्शाते हैं, अर्थात ए का प्रतिलोम अवयव बराबर ए इनवर्स। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। प्राकृत संख्याओं के समुच्चय एन में ए स्टार बी बराबर ए बी बटे चार द्वारा परिभाषित संक्रिया स्टार के लिए ए इनवर्स निम्न प्रकार ज्ञात करेंगे। अब देखिए, पहले स्टार का तत्समक अवयव ई का मान ज्ञात करना होगा, तो तत्समक अवयव की परिभाषा लगाते हैं। A star E is equal to A. अब यहाँ पर द्विआधारी संक्रिया कैसे परिभाषित है? ए स्टार ई के लिए लगाइए, प्रश्न में दिया है A star B is equal to A B by four, तो A star E is equal to क्या हो जाएगा? A into E by four is equal to A. यहां से हम ई निकालेंगे तो E is equal to four A by A. सरल करने पर ई का मान चार आता है, जो द्विआधारी संक्रिया स्टार का तत्समक अवयव है। अब हम प्रतिलोम की परिभाषा लगाते हैं। चूंकि A star A inverse is equal to E, therefore A into A inverse by four is equal to four. E का मान फोर निकाले हैं, ऊपर रख दिया। Therefore A inverse is equal to four into four by A is equal to sixteen by A. बच्चों, हम चाहे तो इसको जांच कर सकते हैं कि इस संक्रिया के लिए द्विआधारी प्रतिलोम ए इनवर्स का मान सिक्सटीन बटे ए है। जांच कीजिए, आप देखिए A star A inverse is equal to four, therefore A into A inverse by four is equal to four, therefore A into, अब ए इनवर्स का मान रखिए, A into sixteen by four by four is equal to four. Left hand side को सरल कीजिए, फोर आता है मान रखने पर, दोनों साइड लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों का मान फोर फोर आता है, जो सत्य है। तो इस प्रकार से हम प्रतिलोम अवयव का जांच भी कर सकते हैं। अगला नियम है वितरण नियम। समुच्चय ए एक अरिक्त समुच्चय है और star such that A cross A tends to A तथा दूसरी संक्रिया O such that A cross A tends to A, A पर दो द्विआधारी संक्रियाएं हैं। ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ पर दो द्विआधारी संक्रिया परिभाषित हैं, एक स्टार और दूसरा ओ। तब संक्रिया स्टार का संक्रिया ओ के सापेक्ष वितरण द्विआधारी संक्रिया कहलाती है यदि A star B O C is equal to A star B O A star C for all A comma B comma C belongs to A तथा ए ओ ब्रैकेट में B star C is equal to A O B star A O C for all A B C belongs to A. तो ओ जो कहा जा रहा है वो एक दूसरा द्विआधारी संक्रिया है, जिस प्रकार से एक द्विआधारी संक्रिया स्टार है। अब इस वितरण नियम को एक उदाहरण के द्वारा हम समझते हैं। ये आपके टेक्स्ट बुक का विविध प्रश्नावली का प्रश्न क्रमांक 12 है। इसके आधार पर हम इस वितरण नियम को समझते हैं। ये प्रश्न है A star B is equal to mod of A minus B तथा A O B is equal to A for all A B belongs to R द्वारा परिभाषित संक्रियाएं star such that R cross R tends to R तथा O such that R cross R tends to R है। सिद्ध कीजिए कि for all A comma B comma C belongs to R, A star B O C is equal to A star B O A star C. तो ध्यान दीजिए, स्टार का ओ में वितरण, इस नियम को याद रखना है, स्टार का ओ में वितरण, ठीक है। तो इसको हम हल करके समझते हैं। तो इसमें हम दोनों बात को समझते हैं, क्या क्या दिया देखिए। एक दिया है चूंकि A star B is equal to mod of A minus B तथा A O B is equal to A for all A B belongs to R, इसलिए A star B O C is equal to A star B is equal to mod of A minus B. पहला इक्वेशन के रूप में इसको लिख कर रखें। अब दूसरा इक्वेशन देखिए, A star B is equal to A minus B तथा A star C is equal to mod of A minus C. परिभाषा के अनुसार हम दोनों का मान निकाल लें। अब हम राइट हैंड साइड का मान निकालेंगे, जो वितरण नियम है उसका राइट हैंड साइड का मान निकालेंगे। A star B O A star C is equal to mod of A minus B O mod of A minus C is equal to mod of A minus B. समीकरण एक और समीकरण दो को देखिए, दोनों का मान सेम आ रहा है, आप देख सकते हैं।
समीकरण एक में देखिए ए स्टार बी ओ सी का मान mod of A minus B और समीकरण दो में देखिए A star B O A star C का मान mod of A minus B आ रहा है। तो ये दोनों समीकरण स्पष्ट है। क्या वितरण नियम A star B O C is equal to A star B O A star C. यहाँ पर यह समझ लेना आवश्यक है बच्चों कि द्विआधारी संक्रिया स्टार एक दूसरी संक्रिया ओ के सापेक्ष वितरित है। अब हम इसका विपरीत करके समझ सकते हैं। क्या उपरोक्त उदाहरण में संक्रिया ओ संक्रिया स्टार के सापेक्ष वितरित है? उसका उल्टा प्रक्रिया करके देख लेंगे, है कि नहीं है। ओ का संक्रिया स्टार के सापेक्ष वितरण को हम इस प्रकार से दर्शा सकते हैं। A O B star C is equal to A O B star A O C. अब A O B star C is equal to A O mod of B minus C is equal to A तथा A O B is equal to A तथा A O C is equal to A. इसलिए A O B star A O C is equal to A star A is equal to mod of A minus A is equal to mod of zero अर्थात ज़ीरो। अब देखें गौर से, यहाँ पर समीकरण चार देखो क्या देखने को मिल रहा है, समीकरण तीन और समीकरण चार गौर से देखें बच्चों। ए संक्रिया ओ ब्रैकेट में बी संक्रिया स्टार है, यहाँ पर B star C is not equal to A O B star A O C, अर्थात संक्रिया ओ का संक्रिया स्टार के सापेक्ष वितरित नहीं है।